What is that exactly?
Hey what's up traders, welcome back to the channel. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमेशा की तरह bitcoin के बारे में, then Shiba Inu coin के बारे में, फिर Dogecoin के बारे में और कुछ ऐसे अल्ट कॉइन्स इस वीडियो में मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो कि आपको नवंबर मंथ के फर्स्ट वीक में ही एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकते हैं। उनमें आपको लगभग टेन परसेंट या फिर ट्वेंटी परसेंट या फिर अप टू फिफ्टी परसेंट तक का एक अच्छा खासा पंप देखने को मिल सकता है। तो उन कॉइन्स को भी हम डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सभी न्यू व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है कि आपने मेरे यूट्यूब चैनल को तो सब्सक्राइब I hope अब तक कर लिया होगा, लेकिन अभी तक आपने हमारे इस ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। हार्डली एक मिनट से भी कम का समय लगेगा, आपको इसको ज्वाइन कर लेना है। ये आप ही के काम का है, because यहाँ पर आपको टाइम टू टाइम सारी अर्जेंट अपडेट्स वगैरह, कब किस कॉइन को बाय एंड सेल करना है, अगर आप डेली Trading से एक अच्छा खासा मुनाफा कमाना चाहते हो, ठीक है, तो यहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट फ्यूचर्स के कॉल वगैरह भी मिलते रहेंगे, चार्ट वगैरह मैं यहाँ पर टाइम टू टाइम शेयर करता रहता हूं, तो आपको मस्ट इसको ज्वाइन करना है। बहुत इजी सा प्रोसेस है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके इजीली इसको ज्वाइन कर लेना है। अगर वो आपके डिवाइस में काम ना कर रहे हो लिंक, तो आपको डायरेक्ट टेलीग्राम पे जाके भी हमारा ये यूजर नेम सर्च करना है, I am samjha do bhaiya. बस स्पेलिंग का जरूर से ध्यान रखना, यही मेरी यूजर नेम है जिसमें एम जो है ए एम वाला नहीं है, सिर्फ स्मॉल एम है, इस चीज का जरूर से ध्यान रखना। एंड I hope अब तक आपने इसको ज्वाइन कर लिया होगा। सबसे पहले तो हम बात करते हैं bitcoin के बारे में। यहां पर आप देख सकते हो कि ओनली पैटर्न जिसके बारे में हम पिछले दस बारह दिनों से डिस्कस करते हुए आ रहे हैं, या फिर शायद दो हफ्तों से भी ज्यादा का टाइम हो चुका है। मैंने लगभग यहां से आपको बताया था कि बीस अक्टूबर, ठीक है, और आज एक नवंबर हो चुकी है, दस दिन से भी ज्यादा का टाइम है, टाइम हो चुका है। तो यहां पर आप देख सकते हो कि परफेक्टली ये हमारे इस फॉलिंग वेज चैनल जो कि कप एंड हैंडल पैटर्न की हैंडल थी, इसी के आसपास मूव कर रहा है। यहाँ पर एक रिटेस्टिंग हुई है, रिटेस्टिंग होने के बाद में यहां से आपको वापस से एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है, because यहां पर अगर जनरली हम फॉलिंग वेज चैनल की थ्योरी पढ़ेंगे या फिर कप एंड हैंडल की थ्योरी पढ़ेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि उसमें थर्ड से फोर्थ अटेम्प्ट में एक बड़ा मूव आता है, ठीक है। और अब की बार अगर ये इसी चैनल के अंदर आ जाता है तो ये जो हमारा हल्क सपोर्ट है ग्रीन कलर का मैंने इसको बना रखा है जो कि है सत्तावन हजार पाँच सौ का, यहाँ से डेफिनेटली एक बड़ा मूव आएगा और वो बड़ा मूव हमें इस मंथ लगभग अस्सी के तक ले जाएगा, ठीक है। वैसे तो हमें थर्ड से फोर्थ अटेम्प्ट में इसका ब्रेकआउट मिल चुका है, लेकिन अगर कुछ वेल्स ऐसी हरकत कर देते हैं कि मार्केट को गिरा देते हैं या फिर शॉर्ट करते हैं, तब हमें सत्तावन हजार पाँच सौ के लेवल से एक बड़ा मूव डेफिनेटली मिल सकता है, ठीक है। अगर हम बात करें नवंबर मंथ की, तो मैंने आपके साथ ये डेटा शेयर कर दिया था, हिस्ट्री का डेटा है ये कि मार्केट जो है पिछले 2013 से लेकर 2020 का ये डेटा है कि नवंबर के मंथ में मार्केट हमेशा ग्रीन ही रहा है। लगभग हमें 42.95% की ग्रोथ देखने को मिली थी पिछले साल भी, और लगभग सिर्फ दो बार 2018 में 2019 में ही मार्केट थोड़ा सा डाउन रहा था नवंबर के मंथ में। बाकी मैक्सिमम टाइम जो मंथ है नवंबर का वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि 2014 में, अ, 2013 में तो चार सौ उनचास या फिर हम कह सकते हैं कि साढ़े चार सौ परसेंट की खतरनाक ग्रोथ इसने दिखाई थी, ठीक है, मार्केट ने। अगर हम बात करें Shiba Inu coin के बारे में तो देखो Shiba Inu coin जो है वन आवर के चार्ट पर मैंने कल आपको बताया था कि दो सिनेरियो बन रहे हैं। वन आवर के चार्ट पर तो थोड़ा सा मामला बियरिश होता हुआ दिख रहा है। अगर कल के वीडियो को आपने अच्छे से देखा हो सुना हो तो मैंने उसको उसमें बताया था कि वन आवर के चार्ट पर तो मामला थोड़ा सा गड़बड़ा सकता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा ये जो सपोर्ट था, ये सपोर्ट मैंने आपके साथ शेयर कर दिया था, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये पीएनजी के फॉर्मेट में मैंने आपको पूरा चार्ट दे दिया था। आप में से शायद कई लोगों को ये चार्ट मिल चुका होगा। यहाँ पर जो ये, अ, सपोर्ट था वो ब्रेक हो चुका था, लेकिन फेक डाउन था, ठीक है। यहाँ से वापस से एक रिकवरी स्टार्ट हुई और यहाँ पर आप देख सकते हो कि वापस से एक छोटा सा करेक्शन आ रहा है। हमारे जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो चार सपोर्ट मैंने आपको बता दिए हैं। तो ऐसा नहीं कि अभी एकदम से ही हमें खुश हो जाना है, थोड़ा सा पॉजिटिव माहौल फोर आवर के चार्ट पर बन रहा है। कल भी मैंने आपके साथ ये चीज़ शेयर करी थी कि, अ, फोर आवर के चार्ट पर अगर हम देखेंगे तो थोड़ा सा मामला है ना पॉजिटिव हमें देखने को मिल रहा है, या फिर अभी मामला थोड़ा बुलिश ही चल रहा है Shiba Inu coin के केस में। और सिमेट्रिकल ट्रायंगल के साथ में एक डिसेंडिंग ट्रायंगल का भी फॉर्मेशन हो रहा है, जो कि मैंने आपको काफी बार बताया हुआ है। तो यहाँ पर क्या पॉसिबिलिटी है कि अगर इस डिसेंडिंग ट्रायंगल का हमें एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिलेगा तो यहाँ से यहाँ तक की जो हाइट होती है, ये जो एरो मैंने बना रखा है, यहाँ से यहाँ तक की हाइट को हम यहाँ पर लगा देते हैं और ये जो हमारा टारगेट होगा वो होगा लगभग 9325 का। लेकिन जो इससे पहले का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल इसको पड़ेगा वो होगा 8812 के लगभग, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पर भी बता रखे हैं। आईएनआर में ये वैल्यूज है पॉइंट डबल जीरो डबल सिक्स की, ठीक है। इससे पहले का एक और रेजिस्टेंस है जो कि है पॉइंट डबल जीरो सिक्स जीरो के लगभग, ठीक है। तो ये वाली वैल्यूज का आप जरूर से ध्यान रखना, ये दो इसके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेंगे। और अभी देखो मार्केट जो है अगर इधर उधर हो भी जाता है तो हमारे पास ये चार सपोर्ट है, तो आपको 25, 25, 25, 25 करके अपना एक प्लान बनाना है, ठीक है। अगर आप बाइंग के मूड में अभी आए हो और अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से होल्ड करना चाहते हो तो ये फिर चार्ट आपके लिए ज्यादा मतलब के नहीं है, ठीक है। ये ट्रेडर्स के मतलब के होते हैं। तो ये चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि डिसेंडिंग ट्रायंगल वैसे तो बियरिश पैटर्न होता है, लेकिन यहाँ पर अगर आप थ्योरीज वगैरह पढ़ोगे, ठीक है, अगर इसका हमें इनकेस ब्रेकआउट देखने को मिल जाता है तो भी यहाँ से आप यहाँ तक की हाइट कैलकुलेट कर सकते हो। यहाँ से यहाँ तक की हाइट आप ब्रेकआउट पॉइंट पर लगाओगे तो इतना आपको पंप देखने को मिल जाता है, ठीक है, इनकेस अगर ब्रेकआउट होता है, ठीक है। तो ये रही बात Shiba Inu coin के बारे में।
अब हम चलते हैं Dogecoin की तरफ। Dogecoin में आप देख सकते हो कि कल भी मैंने आपको इसके बारे में अपडेट दी थी कि अगर इसका हमें ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा तो हमें लगभग या तो किसी एमए पर या फिर हमारे ये जो सपोर्ट लेवल है यहाँ पर आपको प्राइस देखने को मिल जाएगी। लेकिन अभी भी हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ही हैं, ट्रेंड लाइन का अब ब्रेकआउट हो चुका है, तो मामला Dogecoin में अभी पॉजिटिव ही चल रहा है। और कल रात को इलॉन मस्क का ट्वीट भी आया था जो कि मैंने अपने ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर पहले ही शेयर कर दिया था। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको ये ट्वीट वगैरह सुबह मॉर्निंग में मिल ही चुके होंगे। तो इसमें इलॉन मस्क ने बेसिकली बताया है कि जो आ, अभी वो एक यूनिवर्सिटी ओपन करने के बारे में सोच रहे हैं, स्टार्ट करने के बारे में जो सोच रहे हैं, जिसका नाम टेक्सा टेक्सास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी होगा, ठीक है, Texas Institute of Technology and Science होगा। उसमें जो ट्यूशन की फीस होगी या ट्यूशन जो है वो Dogecoin में होगा। बेसिकली इसमें वो Dogecoin का यूज केस बढ़ाने की अभी ट्राई कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन इलॉन मस्क का जादू अब उस तरीके का हमें देखने को नहीं मिल रहा जिस तरीके से हमें अप्रैल में या फिर मई में देखने को मिलता था। इनके एक छोटे ट्वीट के बाद में भी Dogecoin की प्राइस लगभग 100, 200, 250% तक का पंप लेती थी। लेकिन अभी इस तरीके का हमें जादू देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन इससे हमें इतना भी नेगेटिव नहीं होना है कि इलॉन मस्क के जो ट्वीट है वो ज़्यादा ज़्यादा हमें इफेक्ट नहीं दिखा रहे तो Dogecoin अब कुछ नहीं करेगा। डेफिनेटली करेगा। इलॉन मस्क के ट्वीट से पहले भी इसने लगभग 50% तक का पंप दिखाया है। मैं अपनी बात करूं तो मैं अभी इसके लिए काफ़ी पॉजिटिव, ठीक है। Dogecoin का स्पेशली ध्यान रखना। इसके अलावा अगर हम बात करें इस मंथ के, देखो ये कॉइन टेलीग्राफ की रिपोर्ट है और हर month coin Telegraph top five crypto currencies की लिस्ट जारी करता है, ठीक है। तो इसमें बीटीसी, बीटीसी तो हमें पता ही है कि डेफिनेटली बुलिश है। इथीरियम जो है, इथीरियम के लिए मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि इथीरियम मैंने इसलिए बाय किए थे क्योंकि मैं इसके लिए काफ़ी पॉजिटिव हूँ। और अभी ये इसका जो लेवल है 4030 का, ठीक है, ये एक्चुअल में ब्रेकआउट हो चुका है और इसने जो अपना नया ऑल टाइम हाई क्रिएट करा था वहां से थोड़ी बहुत इसको रिजेक्शन मिल सकती है। लेकिन अल्टीमेटली हमें फोकस करना है कि ये आपको लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली, देखो कई लोग बात करें कि ये चालीस हज़ार तक जा सकता है, लेकिन अगर हम बात करें मेरी प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग, क्योंकि मेरे पास पर्सनली इथीरियम ज़्यादा है तो मैं इथीरियम के बारे में ज़्यादा रिसर्च करता हूँ, इसलिए मुझे लगता है कि ये एटलीस्ट आपको एट के तक का प्रॉफिट दे सकता है इस साल, इतनी इसमें कैपेसिटी तो है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें नेक्स्ट कॉइन की तो वो है बीएनबी। बीएनबी का आप डेफिनेटली ध्यान रखना और बीएनबी के साथ ही वजरेक्स का भी ध्यान रखना। डब्ल्यूआरएक्स कॉइन के बारे में मैंने आपको कल भी अपडेट दी थी, तो इसका भी जरूर से ध्यान रखना, बीएनबी और डब्ल्यूआरएक्स का। देन हम चलते हैं मैटिक की तरफ। मैटिक के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है, यहाँ पर आप देख सकते हो मैटिक जो है लगभग हमारे साइडवेज कंसोलिडेशन से जब ब्रेकआउट हुआ था तब वहां से इसका जो टारगेट बना था एक सौ इकहत्तर रुपये का, लेकिन अभी भी ये काफी पॉजिटिव चल रहा है क्योंकि इसको अभी तक टू हंड्रेड एम ए का अच्छा खासा सपोर्ट मिला हुआ है। अगर इस हफ्ते इसमें एक बड़ा मूव आता है देन हमारे जो इंपॉर्टेंट टारगेट्स होंगे वो होंगे 197 का और 220 का। ये चीज मैंने आपको पहले भी बताई है कि इस बॉक्स में हम जल्द ही मैटिक को देखेंगे। नेक्स्ट जो कॉइन है वो है एफटीएम। एफटीएम के बारे में मैंने आई थिंक आपको बताया था, आ, तीन अक्टूबर के तकरीबन। आपको याद हो जब इसकी वैल्यू लगभग एक सौ सोलह रुपये के तकरीबन चल रही थी और अभी आप देख सकते हो ये लगभग आपको टू ट्वेंटी एट रुपीज़ के तकरीबन देखने को मिल रहा होगा। अगर मैं यहाँ से भी आपको प्राइस बताऊँ, एक सौ सोलह रुपये से एक सौ सोलह रुपये से यहाँ से यहाँ तक की प्राइस में आपको लगभग लगभग डेढ़ सौ परसेंट से भी ज़्यादा का प्रॉफिट मिला है। एक मंथ में एफ टी एम ने डेढ़ सौ परसेंट का प्रॉफिट दिया है, तो ये भी कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ा प्रॉफिट होता है डेढ़ सौ परसेंट तक का भी, ठीक है। लेकिन अभी इस मंथ आप ज़रूर से इसका ध्यान रखना, इस वीक एफ टी एम में भी एक काफ़ी बड़ा मूव आ सकता है, ठीक है। ये रही I N R की वैल्यूज़ और ये रही हमारी यू एस डी टी की वैल्यूज़। हालांकि इसको अपने जो टॉप से थोड़ी बहुत रिजेक्शन का सामना करना पड़ सकता है, जो कि ये 3.45 का, इस चीज़ का जरूर से ध्यान रखना। यहाँ पर इसका एक रेजिस्टेंस लेवल बन रहा है। तो जो टॉप क्रिप्टो करेंसीज थी इस वीक में जो धमाल मचा सकती है, कॉइन टेलीग्राफ वालों ने अपनी रिसर्च के अकॉर्डिंग जो रिपोर्ट दी है उसमें ये पांच कॉइन्स है। इन पांच कॉइन्स का आप जरूर से ध्यान रखना। अगर हम बात करें सोल की, सोल के बारे में काफ़ी लोग अभी रिक्वेस्ट कर रहे थे कि इसका टारगेट वगैरह बताओ या फिर ये कहाँ तक जा सकता है, इसमें क्या आपको एक बुलिश मोमेंटम दिख रहा है। तो डेफिनेटली बुलिश मूवमेंट दिख रहा है। मैंने सिमेट्रिकल ट्रायंगल के ब्रेकआउट होने के बाद ही आपको बताया था कि इसका जो टारगेट होगा वो दो सौ सत्तर से दो सौ पचहत्तर का होगा। तो डेफिनेटली आप इसको होल्ड कर सकते हो, ये आपको इस टारगेट पर जल्दी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने बात करी टॉप फाइव कॉइन्स के बारे में, जो कि आपको इस वीक एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। साथ ही bitcoin, Shiba Inu coin और Dogecoin के बारे में, ठीक है। डॉज को लेकर नेगेटिव नहीं होना है, पॉजिटिव ही है, बिकॉज एलॉन मस्क अभी एक्टिव हो चुके हैं, लेकिन हाल फिलहाल उनके ट्वीट्स का हमें इतना बड़ा असर देखने को नहीं मिला। लेकिन फिर भी कल रात हमें लगभग दस परसेंट का एक अच्छा उछाल देखने को मिला था, तो ये भी एक अच्छी बात है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। इसके अलावा हमारा एक सेकंड चैनल है एस डी बी क्रिप्टो, यहाँ पर मैं अभी Shiba Inu को ही कवर कर रहा हूँ। यहाँ पर जो सारे अर्जेंट Shiba Inu के रिगार्डिंग वीडियोस होते हैं वो मैं आपको बताते रहता हूँ। वैसे अभी तो देखो कोई मार्केट से Shiba Inu coin के रिगार्डिंग बड़ी अपडेट नहीं आई है, आती है तो मैं आपको बता देता हूँ। फालतू में सिर्फ ट्विटर हैंडल पर ले जाके नॉर्मल ट्वीट्स बताने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।